करन पटेल को किसी भी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। करन अब एक ऐसा नाम बन चुके हैं जिने सब पैचानते हैं। बले ही स्टार प्लस का सीरियल यह है मौभते आफ एर हो चुका है। पर करन को उनके किरदा रमन भला के नाम से लोग आज भी जानते हैं। करन ने अपने किरदार अमन की वज़े से एक आदर्ष बेटा, एक आदर्ष प्रेमी, एक आदर्ष पती, एक आदर्ष पिता, एक आदर्ष भाई, एक आदर्ष जमाई और एक आदर्ष दोस की इमेज बनाई रखी है। आफ्टर ये है मोहबते करन को हम सब खत्रों के खिलाडी के दसवे सीजन में खत्रों का सामना करते हुए और उन खत्रों को मात देते हुए देखेंगे करन ने अपने लुक्स, स्टाइल, फिट बॉड़ी औन हांसम हंग जैसे इमेज की वज़ा से अपने फैन्स खास करके लड़कियों को काफी इंप्रेस कर रखा है स्कूल और कॉलेज गोइंग गर्ल्स सभी की एक ही ख्वाईश है कि अगर उनका बॉइफरेंड हो तो वो करन जैसा हो करन की इतनी फैन फॉलविंग है तो आईए हम बताते हैं उनसे जुड़े कुछ ऐसे फैक्स जो शायद आपको अब तक पता नहीं होंगे करन का जनन 23 नवेंबर 1983 को कॉलकता में हुआ था करन के पापा का नाम है रशेश पटेल जो पेशे से एक बिजनिसमेन है करन अपने ममी पापा की एक लौती संतान है करन ने आक्टिंग सिकल्स डेवलप की थी फ्रम द लन्डन स्कूल अफ आर्थ और बेसिक आख्टिंग सिखी फ्रम नमित कपूर एक्टिंग स्कूल करन ने डान्स की ट्रेनिंग भी ली है इन दे पास्ट करन ने शामक दावर्ट्स डान्स इंस्टिटूट से डान्स सीखा है करन रियल लाइफ में अपनी मम्मी को अपना आदर्श मानते है करन रियल लाइफ में अपनी मम्मी मीनू पटेल को अपना आदर्श मानते है करन रियल लाइफ में कम्प्लीट ममास बॉय है वोक सर अपनी मम्मी से अपने लाइफ की प्रॉब्लम्स के सल्यूशन्स लेते है और उनकी मुम्मी के द्वारा दिये गए मार्गदर्शन पर ही चलते हैं शायद इसी वज़ा से करन अपने आपको बैड कमपनी और आदोतों से दूर रखते है करन ने पास्ट में कई सारे सपोर्टिंग रोल्स किये है पर उनकी पहचान एकता कपूर की सीरियल कस्तूरी से मिली कस्तूरी में उनका नाम रॉबी सबरवाला था और उनकी को एक्टर थी हाल फिलाल में भाबी जी घर पर है की अंगूरी भाबी शुभांगी अत्रेपूरी करन का पंच्वालिटी को लेकर रेकॉर्ड ठीक नहीं रहा जिसकी वज़े से एकता कपूर के साथ भी उनकी अन्बन हो गई थी ऐसा सुनने में आया था कि तब उनके को स्टास को भी उनसे प्रॉब्लम्स होती थी क्यूकि करन के लिए उनको घंटो सेट पर वेट करना पड़ता था पर फिर करन ने खुद को बदलने का फैसला किया और उन्होंने फिटनेस पर ध्यान देना शुरू कर दिया और नाइट आउल से बन गए मौनिंग परसन सिंस करन अच्छे डांसर भी है तो हम आपको रिकलेट करवा दे कि करन ने कई डांस रियालिटी शोज में भी पार्टिसिपेट किया है करन ने नच बल्य अंजलक दिखला जा में पार्टिसिपेट करके अपने आपको वरसिटाइल साबित किया वेल खबरे थी कि जब करन अच बल्य में थे तब वो अमिता के साथ रिलेशनशिप में थे बट इसे बात पे करन ने स्टेट्मेंट दिया था कि मेरी कोई गर्फरिंट नहीं है में और अमिता सिर्फ दोस्त है ये ज़रूर कोई मिसंडेस्टैंडिंग है करन कई लड़कियों के साथ लिंक्ट अप रहे है उनका फेमस लिंक अप था विद बिग बॉस एक्स कंटेस्टेंट कामिया पंजाबी ऐसा माना जाता है कि करन कामिया के साथ लंबे अर्से से रिलेशनशिप में थे और दोनों शादी भी करना चाते थे बट करन की फैमिल के फादर और कोई नहीं बलकि करन के ये है मौबते में रील फादर इन लौ है अंकीता ने रीसेंटली एक बच्ची को जनम दिया जिसके पिच्चर्स सोचिल मीडिया पर काफी वाइरल हुए बल अगर कुछ रुपोर्ट्स की माने तो शादिया र अपने लिंकप्स के पहले करन को बढ़ी दिल्चस्पी थी टीवी अक्ट्वेस रश्टी धामी को डिनर डेट पे ले जाने के लिए बायोपिक्स बननाव आजकल आम बाते हो गई है तो करन की चाह है कि जब कभी उनकी लाइफ में अगर एक बायोपिक बने तो बॉलिवूड आक्टर अनवीर सिंग वो रोल निभाए करन अपने आपको बॉलिवूड किंग खान शारुक खान के सबसे बड़े डाय हर्ट फैन मानते है जब किसी भी एक इवेंट पर अगर शारुक खान और करन एक साथ इखटा हो जाए तो करन अपने आपको लखी महसूस करते है वेल करन अपने आपको टीवेपुर का सर के करन के लाइकिंग्स की अगर बात की जाए तो करन को गाने सुनने का भी बड़ा शौक है करन को दिवाना दिल दिवाना फ्रॉम तो बॉलिवुड मुवी कभी हां कभी न यह उनका ओल टाइम फेवरेट गाना है करन को खाने में अमेरिकन फास्ट फूड और कबाब्स पसंद है करन को ब्लाक कलर पसंद है इसलिए शायद उनको बाटमैन की सीरीज भी पसंद आती है करन को रजगुला खाना भी बहुत पसंद है करन लव्ज इस डॉग नौटी वो उसका पहला बच्चा है करन भले ही गुजराती है बट करन को पंजाबी कुजीन खाना बहुत करनों सब्सक्राइब गले है करनं भीज शायद ऑटनी शींटां प्संद तर्दण करन है इस जारीज वो धे जारीजल मेंन के इस इस बहुत पसंद जॉक्स्तूबशन के पसंदू उड़ पसंद एस खाना के दॉक्टाश पटमैन आपकर मेंन आपकर पसंद दुटबवयो